नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं Knowledge Buzzz और आज के वीडियो में हम बात करेंगे Railway एनटीपीसी के जनरल अवेयरनेस के GK के पूरे 40 क्वेश्चन को इस वीडियो में हम देखेंगे, जो कि 5 जनवरी को शिफ्ट वन में पूछा गया है। ठीक है, मैं यहाँ 5 जनवरी शिफ्ट वन में यहाँ पूछे गए सभी क्वेश्चन को डिस्कस करूँगा और टोटल 40 से ज़्यादा क्वेश्चन को डिस्कस करूँगा, क्योंकि यहाँ पे मेमोरी बेस्ड क्वेश्चन मैं आप लोग को बताऊँगा जो कि 100 परसेंट रियल क्वेश्चन है। यही क्वेश्चन आपके एग्जाम में भी आए हुए हैं और इनको देखकर आपको आगे आने वाले एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा मदद मिलने वाली है। तो वीडियो को अंत तक आप देखिएगा। तो चलिए पहले क्वेश्चन को डिस्कस करते हैं। पहले क्वेश्चन में पूछा गया है कि आईएमएफ के सदस्य निम्न में से कौन है? तो आईएमएफ के सदस्य टोटल कितने हैं? 190 है। ठीक है, क्वेश्चन मुझे लगता है कि बना होगा कि आईएमएफ के सदस्य कितने हैं, तो 190 सदस्य हैं, क्योंकि सदस्य देश को अगर आप देखेंगे तो बहुत ज़्यादा हो जाएंगे। ठीक है ना, उतना याद करना मुश्किल है। उसके बाद पूछा जा सकता है अगले आने वाले शिफ्ट में कि इसका जो हेड है वो कौन है, तो क्रिस्टा क्रिस्टालिना जॉर्ज ग्रीवा। देख लीजिएगा जो भी लिखा है, इनका नाम है। वाशिंगटन डीसी इसका हेडक्वार्टर है और 1944 में ये स्टैब्लिश हुआ था आईएमएफ। इसके बाद राष्ट्रीय युवा दिवस है किस तारीख को मनाया जाता है, तो स्वामी विवेकानंद के जन्म दिवस के अवसर पर 12 जनवरी को राष्ट्रीय युवा दिवस मनाया जाता है। उसके बाद अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया कि फोर्ट विलियम्स कहाँ पे है, तो फोर्ट विलियम्स कहाँ पे है, तो कोलकाता में है। सत्रह सौ इक्यासी में इसकी स्थापना की गई थी। अगला क्वेश्चन देखिए, what is the full form of a C A A, citizenship add amendment act. ठीक है ना, तो ये पूछा गया था नागरिकता संशोधन एक्ट। आगे देखिए, what is the full form of TRAI, तो ट्राई का फुल फॉर्म क्या होता है ये पूछा गया, तो telecom regulatory authority of India 1997 को न्यू दिल्ली में इसकी स्थापना की गई थी। आगे देखिएगा, हेडक्वार्टर कहाँ हो गया, न्यू दिल्ली। डीआरडीओ का कल हेडक्वार्टर पूछा गया था, तो उसका भी हेडक्वार्टर कहाँ हो गया, न्यू दिल्ली। भाषा के आधार पे सबसे पहले किस राज्य का गठन किया गया था, तो आंध्र प्रदेश का भाषा के राजा आधार पर गठन किया गया था, तो ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो गया। उसके बाद बृहदेश्वर मंदिर किसके द्वारा निर्मित है, तो इस मंदिर के को यूनेस्को ने विश्व धरोहर की सूची में रखा हुआ है और इसका निर्माण ग्यारहवीं सदी में की गई थी, मतलब दस दस एक हज़ार तीन से लेके एक हज़ार दस के बीच में इसका निर्माण किया गया था। और किसने किया था, चोल शासक है प्रथम राजा राज चोर ने, राजा राज चोल ने इसका निर्माण करवाया था। उनके नाम पर इसे राजेश्वर मंदिर के नाम से भी जाना जाता है। तो आपसे पूछा जा सकता है कि बृहदेश्वर मंदिर का अन्य दूसरा नाम क्या है, तो राजेश्वर मंदिर। तो जितने भी पॉसिबल पॉइंट हो सकते थे सब मैंने बता दिया। आगे देखिए, विजया बैंक और देना बैंक को हाल ही में किस बैंक में मर्ज किया गया, तो बैंक ऑफ इंडिया बड़ौदा में मर्ज किया गया। बैंक ऑफ बड़ौदा में विजया बैंक और देना बैंक को मर्ज किया गया। महात्मा गांधी ने कांग्रेस के गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया। कौन से सम्मेलन में भाग लिया था, सेकेंड गोलमेज, दूसरे गोलमेज सम्मेलन में 1931 में। ये क्वेश्चन आगे फिर से घुमा के भी मैंने सेट किया, तो उसे भी आप देख लीजिएगा। आगे देखिए, ला लिंगा, ला लिंगा का ब्रांड एम्बेसडर कौन है? तो रोहित शर्मा। भारत में कौन है? तो रोहित शर्मा है। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये पूछा गया था। आगे देखिएगा, sets of saffron, sets of saffron के लेखक कौन है? तो सबा नकवी जो है ना, Saba Naqvi shades of saffron की लेखिका है। यूएनओ यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन के आठवें महासचिव कौन है? तो बान की मून है, बान की मून, बान की मून है आठवें महासचिव संयुक्त राष्ट्र संघ के। आगे देखिएगा, बृहदेश्वर मंदिर कहाँ स्थित है? सेम क्वेश्चन है, पूछने का तरीका अलग हो सकता है, क्योंकि मैंने पहले ही बताया था ये मेमोरी बेस्ड क्वेश्चन है। बच्चे हमें जिस तरह से बताते हैं उनको उसी तरह से हम यहाँ सेट करते हैं, ठीक है ना। तो कुछ बच्चे अलग कहते हैं, कुछ बच्चे अलग क्वेश्चन कहते हैं, तो दोनों क्वेश्चन को मैंने यहाँ रखा हुआ है। देखिए, बृहदेश्वर मंदिर कहाँ स्थित है? तो राजेश्वरम तमिलनाडु में के तंजौर में स्थित है। यह एक हिंदू मंदिर है जो कि ग्यारहवीं सदी में बताया गया था और इसके बारे में बाकी डिटेल मैंने बता दिया। आगे देखिए, लीगो क्या होता है? तो लीगो का मतलब क्या होता है? लेजर इंटरफेरोमीटर ग्रेविटेशनल वेव और वे और ऑब्जर्वेटरी, ठीक है ना। तो ये इसका फुल फॉर्म होता है, ये इंपॉर्टेंट हो गया। न्यूरॉन्स मानव शरीर के किस आ, किस से प्रणाली, किस प्रणाली से संबंधित है, यहाँ लिखना था मुझे। न्यूरॉन से मानव शरीर के किस प्रणाली से संबंधित है? तो यहाँ सही आंसर हो जाएगा तंत्रिका तंत्र से न्यूरॉन का संबंध है। आगे देखिए, सीएसएस क्या है? तो कैस्केडिंग स्टाइल शीट होता है सीएसएस। आगे देखिए, अंतर्राष्ट्रीय नृत्य दिवस है किस तिथि को मनाया जाता है? तो 29 अप्रैल को अंतर्राष्ट्रीय नृत्य दिवस मनाया जाता है। गोवा के मुख्यमंत्री कौन थे? तो गोवा के मुख्यमंत्री का नाम क्या है? प्रमोद सावंत। आगे देखिए, तमिलनाडु में नया साल किस तारीख को मनाया जाता है? तो 14 जनवरी को मनाया जाता है, पोंगल के दिन। आगे देखिएगा, भारत का सबसे पुराना बंदरगाह कौन सा है? तो कोलकाता, जो कि एक नदी बंदरगाह भी है, ठीक है ना। आगे देखिएगा, इनमें से कौन द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में शामिल हुए? तो देखिए दो क्वेश्चन, ये क्वेश्चन पहले भी था, महात्मा गांधी शामिल हुए थे 1931 में। तो यही क्वेश्चन को मैंने घुमा के भी सेट किया हुआ है, दो क्वेश्चन एक्स्ट्रा भी आपको देखने को मिलने वाले हैं। कौन सा अम्ल पेट की सुरक्षा करता है? तो एच सी एल, हाइड्रोक्लोरिक एसिड। आगे देखिएगा, फीफा वर्ल्ड कप 2018 का विजेता कौन था? फ्रांस। फ्रांस ने क्रोएशिया को हराया था 2018 में, रूस के मॉस्को में हुआ था। और अब जो होगा 2022 में कतर में होगा। और फ्रांस अभी तक दो खिताब जीत चुका है, ब्राजील सबसे ज़्यादा पांच बार फीफा वर्ल्ड कप का खिताब जीत चुका है, फुटबॉल का जो वर्ल्ड कप होता है। आगे देखिए, हाल ही में किस ई कॉमर्स कंपनी ने बजाज फाइनेंस के साथ समझौता किया? तो फ्लिपकार्ट ने समझौता किया बजाज फाइनेंस के साथ। सिनेमा के पर्दे पर बनने वाली छवि कैसी होती है? तो आप लोगों को पता है कि वो छवि जो होती है वास्तविक होती है। सूर्य के चारों ओर घूमने वाले खगोलीय पिंड को क्या कहा जाता है? तो ग्रह कहा जाता है, सभी को पता है। उसके बाद बीएसएफ का महानिदेशक कौन है? तो राकेश अस्थाना है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। शिवाजी स्टेडियम कहाँ पे है? तो न्यू दिल्ली में है। Formula one Italian grand prix के विजेता कौन है? तो पियरे पियरे गैसली, ठीक है ना, तो ये याद रखिएगा, Formula One Italian Grand Prix के विजेता पियरे गैसली। आगे देखिए, जीवाश्म के अध्ययन को किस विज्ञान के नाम से जाना जाता है? तो जीवाश्मिकी या जीवाश्म विज्ञान या पेंटोलॉजी के नाम से जाना जाता है, ठीक है। आगे देखिए, भारत के पहले मुख्य न्यायाधीश कौन है? तो हीरा लाल जे कानिया, ठीक है ना, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हुआ। किलोवाट प्रति घंटा किसकी इकाई होती है? तो ऊर्जा की इकाई होती है। यूनेस्को के किस शहर को 2020 स्मार्ट सिटी अवार्ड से सम्मानित किया गया? तो वियना, जो कि ऑस्ट्रिया की राजधानी है। यहाँ देखिएगा, किस जलोढ़ जलोढ़ मिट्टी को अन्य जलोढ़ मिट्टी को किस अन्य नाम से जाना जाता है? ये क्वेश्चन यहाँ पे है, ठीक है ना। जलोढ़ मिट्टी को किस अन्य नाम से जाना जाता है? तो खादर के नाम से जाना जाता है, ठीक है। इसको मैं हटा देता हूँ। आगे देखिए, आगे देखिएगा, इतिहास में पहला भारतीय साम्राज्य कौन था? तो मौर्य साम्राज्य इतिहास में पहला भारतीय साम्राज्य था। आगे देखिए, पेप्सिन एंजाइम शरीर के किस भाग में मौजूद होता है? तो अग्नाशय नहीं अमाशय में, अमाशय में होता है पेप्सिन, स्टोमच, ठीक है ना। आगे देखिएगा, अमाशय में होता है। भारत का सबसे लंबा पुल सड़क कौन है? भूपेन हजारिका सेतु या ढोल ढोला सादिया सेतु होता है, भारत का सबसे लंबा पुल या सड़क होता है। न्यूटन के पहले नियम को किस अन्य नियम के नाम से जाना जाता है? तो लॉ ऑफ इनर्शिया भी कहा जाता है, लॉ ऑफ इनर्शिया यानी जड़त्व का नियम के नाम से जाना जाता है न्यूटन के पहले नियम को। रॉयल किला स्टील प्लांट की स्थापना कब हुई थी? तो 1955 में हुई थी। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, रॉयल किला स्टील प्लांट की स्थापना 1955 में हुई थी। साहित्य के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार किसे मिला था? तो 1901 में सुली प्रमोद को मिला था, प्र, प्रधोम प्रधोम को मिला था 1901 में सबसे पहले साहित्य के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार, ये पूछा गया था। 1913 में किसको मिला था? उन्नीस सौ रविंद्रनाथ टैगोर को मिला था, भारत के लिए पहला नोबेल पुरस्कार विजेता रविंद्रनाथ टैगोर। काफ़ी जगह आपको वही क्वेश्चन देखने को मिलेगा, बट मुझे जहाँ तक लगता है कि 1901 वाला ही क्वेश्चन पूछा गया था। आगे देखिए, क्योंकि इन दोनों आदमी को साहित्य में मिला था। आगे देखिए, खिलाफत आंदोलन किसकी अध्यक्षता में हुई थी? तो खिलाफत आंदोलन जो हुई थी महात्मा नहीं मोहम्मद अली और मौलाना शौकत अली के ने खिलाफत आंदोलन का नेतृत्व किया था। शायद ये पूछा गया था नेतृत्व किसने किया था। लोकसभा की सदस्यता के लिए कम से कम कितनी एज होनी चाहिए? तो 25। अब यहाँ देख रहे होंगे ज़्यादा क्वेश्चन है तो दो क्वेश्चन ऊपर में रिपीट हुए थे और कुछ क्वेश्चन है आपको यहाँ पे देख सकते हैं जो मेमोरी बेस्ड हमें देखने को मिला, उन सभी पॉसिबल क्वेश्चन को मैंने आपको कराने का यहाँ कोशिश किया है। तो क्वेश्चन ज़्यादा है तो मैं चाहता तो 40 क्वेश्चन भी दे सकता था, बट मुझे आप लोगों को सटीक जानकारी देना है जो क्वेश्चन एग्जाम में आया हुआ है, जो पॉसिबल क्वेश्चन है, ठीक है ना। आगे देखिएगा, और ये सभी क्वेश्चन एग्जाम में आए हुए हैं, आप किसी भी जाके यूट्यूब चैनल पे चेक कर लीजिएगा, यही सब क्वेश्चन आपको देखने को मिलने वाले हैं। और किसी से भी जाके पूछ लीजिएगा जिसने आज एग्जाम दिया होगा, इन्हीं छियालीस क्वेश्चन में से उनसे क्वेश्चन देखने को मिला होगा, ठीक है ना। आगे देखिएगा, लोकसभा की सदस्यता के लिए कम से कम कितनी एज होनी चाहिए? तो 25, राज्यसभा के लिए 30 और राष्ट्रपति बनने के लिए होता है 35 साल, गवर्नर बनने के लिए भी सेम होगा 35 साल। पहला टेस्ट मैच है किस स्टेडियम में हुआ था? ये क्वेश्चन को लेके मैं कंफर्म नहीं हूँ कि आया ही था, इस क्वेश्चन पे थोड़ा सा मैं मुझे डाउट है, फिर भी मैंने आप लोगों को बता दिया। आगे देखिए, आईपीएल के में 100 मैच जीतने वाले पहले कप्तान कौन है? तो एम एस धोनी है, महेंद्र सिंह धोनी है, जो कि सीएसके के चेन्नई सुपर किंग के कप्तान है। रोहित शर्मा के टीम मुंबई इंडियंस को इन्होंने पहले मैच में हराकर 100 मैच जीतने का कीर्तिमान स्थापित किया था कप्तानी के तौर पे, ठीक है ना। तो एम एस धोनी हो गया। आ, पहला न्यूक्लियर रिएक्टर का उद्घाटन कब किया गया था? तो पहला न्यूक्लियर रिएक्टर कौन है? भाभा, मतलब भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र 1955 होगा यहाँ पे, ठीक है ना, 1955 में, ठीक है। इसे एक बार आप लोग देख लीजिएगा, जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे वो दोस्तों मैंने आप लोग को बता दिया, ठीक है। जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे वो मैंने आप लोग को बता दिया। और यहाँ पे मैंने 40 से ज़्यादा क्वेश्चन बताए, मतलब टोटल क्वेश्चन को कवर किया, जो कि पाँच जनवरी, 5 जनवरी शिफ्ट वन में, शिफ्ट वन में पूछे गए, ठीक है ना। 5 जनवरी शिफ्ट वन में पूछे गए Railway एनटीपीसी के सभी के सभी क्वेश्चन को, सभी को सभी 40 क्वेश्चन को मैंने यहाँ डिस्कस किया। तो अगर ये वीडियो आप लोग को अच्छा लगा हो तो वीडियो को प्लीज़ लाइक करके चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर कीजिएगा। आशा करता हूँ कि आज का दिन आप लोग का काफ़ी अच्छा रहे। अगले वीडियो में फिर से मिलते हैं। Thank you.